लोकसभा चुनाव के पहले चरण के मतदान को लेकर तमाम पार्टियों के द्वारा, तमाम राजनीतिक दलों के द्वारा चुनावी जनसभा को संबोधित किया गया था। और वहीं अब आपको बता दूं कि दूसरे चरण को लेकर भी आज से चुनावी जनसभाओं को संबोधित करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। कल 21 अप्रैल को गृह मंत्री अमित शाह कटिहार से एक चुनावी रैली करेंगे, चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। दरअसल इस बार वोटर्स को लुभाने के लिए बिहार में बीजेपी के तमाम नेता, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी और तमाम दिग्गज नेता भी वोटर्स को लुभाने के लिए लगातार लगे हुए हैं, तमाम चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे हैं। दरअसल आपको बता दूं कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी 26 अप्रैल को एक चुनावी जनसभा को संबोधित कर सकते हैं। वो अपने प्रत्याशी ललन सिंह के लिए चुनावी सभा करेंगे और लोगों से वोट की अपील करेंगे। लोकसभा चुनाव के घमासान के बीच पीएम मोदी अप्रैल महीने में चौथी बार बिहार के दौरे पर आ सकते हैं। बताया जा रहा है कि पीएम मोदी 26 अप्रैल को मुंगेर और अररिया में चुनावी रैली को संबोधित कर सकते हैं। वहीं इससे पहले कल गृह मंत्री अमित शाह भी 21 अप्रैल यानी कि कल कटिहार में चुनावी रैली को संबोधित करेंगे। बिहार में वोटर्स को लुभाने के लिए पीएम मोदी समेत बीजेपी के दिग्गज नेता जी जान से जुट गए हैं। दरअसल 26 अप्रैल को बिहार में दूसरे चरण का मतदान है, जिसमें किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर और बांका सीट पर वोटिंग होगी। और इसी दिन पीएम मोदी बिहार में दो जगह मुंगेर, अररिया में चुनावी रैली कर सियासी माहौल को परखेंगे। बिहार में अब तक पीएम मोदी पांच से ज्यादा रैलियां कर चुके हैं। दूसरे चरण में जिन पांच सीटों पर मतदान होना है, उनमें किशनगंज छोड़कर बाकी सभी पर जेडीयू का कब्जा है। वहीं गृह मंत्री अमित शाह का अप्रैल महीने में ये दूसरा बिहार दौरा है। वो 21 अप्रैल को कटिहार में चुनावी रैली करेंगे। तो वहीं इससे पहले शाह ने गया में चुनावी रैली को संबोधित किया था। इससे पहले पीएम मोदी ने पूर्णिया और गया की रैली में महागठबंधन और आरजेडी पर जमकर निशाना साधा था। पीएम अपनी रैली में लालू प्रसाद यादव पर जंगल राज, भ्रष्टाचार का प्रतीक बताया था। वहीं कांग्रेस पर सनातन का अपमान करने का आरोप मढ़ा था। ऐसे में एक बार फिर से पीएम मोदी अररिया और मुंगेर में जनसभा करेंगे। आपको बताते चले कि बिहार में चुनाव को लेकर सियासत गरमाई हुई है। पक्ष विपक्ष ताबड़तोड़ रैलियां कर रही है। बीजेपी के कई दिग्गज नेता यहां आकर सभा को संबोधित कर रहे हैं। तो वहीं पहले चरण के चुनाव में पीएम मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी चुनावी सभा को संबोधित कर चुके हैं। तो जैसा कि दूसरे चरण के मतदान को लेकर भी अब तमाम पार्टियों के द्वारा, तमाम राजनीतिक दलों के द्वारा चुनावी सभाओं को संबोधित करने का सिलसिला शुरू हो गया है। और अब वहीं गृह मंत्री अमित शाह 21 अप्रैल को कटिहार में एक चुनावी सभा करेंगे और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी 26 अप्रैल को एक चुनावी सभा संबोधित करेंगे। इससे पहले देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जब चुनावी जनसभा को संबोधित किया था तो उन्होंने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर जमकर निशाना साधा था, उन्हें जंगल राज और भ्रष्टाचारी बता दिया था। लेकिन अब इस बार जो होने वाला है, जो लोकसभा चुनाव को लेकर जो जनसभाएं होंगी, रैलियां होगी, उसमें क्या कुछ निकलकर सामने आएगा और इस बार जो नरेंद्र मोदी 26 अप्रैल को आने वाले हैं उसमें क्या कुछ खास हो सकता है, वह तो उस दिन के बाद ही पता चलेगा। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे फर्स्ट बिहार झारखंड। धन्यवाद।
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों एवं अभिभावकों के बीच सर्वाधिक विश्वसनीय एवं लोकप्रिय संस्थान गोल नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट। हमारा विश्वास गोल के साथ।